नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका ज्योती नेचकर में दोस्तों आज में आपसे बात करने वालाओ ग्रीन टी और उससे जुड़े आश्चरे जनक फाइदों के बारे में अगर आप फिटनेस के बारे में सोच रहे है और फिट रहने की कोशिस कर रहे है तो आपको Green Tea का सेवन जरूर करना चाहिए बिते कुछ सालों में Green Tea की लोग प्रियता और डिमांड में काफी बड़ोत्री हुई है अपना वजन कम करने वालों के लिए पुसंदीदा पे है इसके अलवा स्कीन की कॉलेटी सुधारने में मेटाबोलिजम बूस्ट करने और लंबे समय तक एक्टिव बने रहने के लिए Green Tea बहुत फायदे मन साबित हुई है इससे पहले कि हम Green Tea के फायदों के बारे में जानकार इले पहले हम जान लेते हैं कि Green Tea क्या है Green Tea केमेलिया साइनेसिंस पोदे से बना जाता है इस पोदे की पत्तियों का उपयोग न सिर्फ Green Tea बलकि अन्यप्रकार की चाय जैसे Black Tea बनाने के लिए किया जाता है लेकिन मानव सास्त के लिए सरीर पर सबसे ज्यादा असर Green Tea का देखा गया है वैसे तो मार्केट में कई तरह की Green Tea मौजूद होती है लेकिन कुछ अलग-अलग Green Tea जैसे Jasmine Green Tea, मौरक को Meat Green Tea, Gain Matcha Green Tea, Dragon Well, Cookie Cha, Senua Green Tea, Matcha Green Tea जैसे अलग-अलग नामों से जानी जाती है Green Tea वजन कम करने के लिए उपयोग हो सकती है इसमें मौजूद Antioxidant Metabolism को बढ़ा कर वजन कम करने में मदद कर सकता है इसे रोजाना पीने से सरी में वास कम होता है और पेट की चर्वी गटती है इसे वजन गटाने में मदद मिलती है Green Tea पीने के फायदों में Diabetes जैसे बीमार्या सामिल है रोजाना एक कप Green Tea पीने वाले लोगों की तोलना में प्रति दिन 6 या उससे अधिक कप Green Tea का सेवन करने वाले रोग्यों को 33% मदू में का खत्रा कम होता है Green Tea में सामिल Antioxidant से बालों का गीरना कम होता है और दात में कीड़ा लगने से बचे रहते है Green Tea के इतने फायदे होने के कारण हमें Normal चाय की जगह इसका सेवन जरूर करना चाहिए Green Tea में फ्लोराइड अधिक मात्रा में होता है जो हड़ियों की सक्ति को बनाय रखने में मदद करता है Green Tea के नियमित इस्तमाल से हड़ियों के फ्यक्चर के जोखिम को कम करता है Arthritis के रोगियों को Green Tea का सेवन काफी फायदे मन होता है इसमें मौजूद Antioxidant सुजन को कम करने में मदद करता है Green Tea के रोज़ाना इस्तमाल से हमारे सरीर की रोगप्रातिकारक समता को बढ़ा कर व्यक्ति को बीमारियों से लड़ने के लिए सक्सम बनाता है ऐसा इसमें मौजूद क्याटकिन के कारण होता है Green Tea हमारे सरीर की इम्मून सिस्टम को मजबूत बनाती है Green Tea में केफिन होता है इसलिए Green Tea का अधिक मात्रा में सेवन करने से आपको अनिंद्रा, पेट की खराबी, उल्टी, दस्त जैसी समस्या हो सकती है तो आपको इस बात का खास ध्यान रखना चाहिए Green Tea के बेहतर परिनाम पाने के लिए आप Green Tea का सही समय और सही मात्रा में आपको सेवन करना चाहिए Green Tea आपको खाली पेट नहीं लेना चाहिए खाना खाने से पहले एक या दो गंटे पहले Green Tea का सेवन करना चाहिए कुछ लोग Green Tea में दूद और चीनी मिला कर पीते है तो आपको ऐसा बिलकुल नहीं करना चाहिए क्रिंटी में सहद मिला कर पीने से आपको अत्याट लाब मिलता है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर जानकारी अच्छी लगियो तो हमारी चैनल को सबस्ट्राइब करे और पास में दिया बेल आइकन दबाए ताकि हमारी नई अपडेट आपको मिलती रहे तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार